जैस्री कुष्ण मित्रों फिर एक बार बहुत बहुत हार दिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे आज के राशिफल की और आज के राशिफल में कुम्भराशी की बात करेंगे और ये राशिफल चंदराश पर आधारित है तो चलिए सुरू करते हैं आज कुम्भराशिवालों को क्या प्रणाम मिलेंगे जान लेते हैं कुम्भराशिवालों को आज के दिन धन के मामले में अच्छे प्रणाम देखने को मिलेंगे धन के मामले में आज के दिन आपके प्रणाम अच्छे रहने वाले हैं निधन और आए के मामले में कोई भी कार आज के दिन रुखने वाला नहीं है खर्चों पर नियंतरन रखकर चलना होगा और अगर स्वास्थ में कोई समस्या चल रही है तो उसका भी ध्यान अवश्य ही आज के दिन आपको रखना होगा प्रेम सम्मंद आज के दिन आपके अच्छे रहने वाले हैं प्रेम सम्मंदों में मधूरता देखने को मिलेगी बस अपने अहम से दूर रहें ठान रखें अपने अहम को बाच्चित में आगे ना आने दें बरना आपके एहम के चलते आपके साथी के साथ बात बिबात देखने को मिल सकता है सिच्छा के लिए आज का दिन बहुत बेतर प्रणाम दिखाएगा आप किसी भी तरहें की सिच्छा ग्रहन कर रहे हैं सिच्छा में आपको बहुत अच्छे प्रणाम आज के दिन देखने को मिलेंगे और सिच्छा में आपको सफलता आज के दिन मिलने वाली है भागे का साथ आपको प्रतेक छित्र में आज के दिन मिलेगा ब्यापार और नौकरी में आज के दिन आपका अच्छा रहने वाला है वहाँ पर आपको अच्छे प्रणाम मिलते हुए दिखाई देंगे वहाँ पर आप ध्यान रखें कि अपने बॉस के साथ संबंधों में कोई बात भी बात ना करें यानि आप अपने सही योगियों के साथ और अपने बॉस के साथ अपने संबंध अच्छे रखें और वहाँ पर अगर हम देखें तो आज के दिन आप चाहे व्यापार कारोबार करते हुए चाहे नौकरी करते हुए आपको परणाम अच्छे मिलेंगे आपकी नीमिस रोतों से आय होती रहेगी और व्यापार कारोबार और नोकरी में आपको आज के दिन सफलता मिलने वाली है पारिवारिक जीवन में थोड़ा सा आपको बाणी पर सहीम रखकर चलने की आवश्यक्ता होगी इस बात का ध्यान रखकर आपको चलना है और आपको पारिवारिक जीवन में अपने माता के साथ और अपने छोटे भाई भेनों के साथ किसी भी तरहें के बाद विवाद में नहीं पढ़ना है इस बात का भी विश्यस ध्यान रखकर चलना है आज के दिन और पिता के साथ सम्मंद आज के दिन आपके अच्छे रहेंगे क्रोज से बच कर रहें इस बात का ध्यान रखें बैभाइक समंदों की बात करें तो आज के दिन बैभाइक समंदों में बहुत अच्छे परणाम देखने को मिलेंगे अगर जीवन साथी के साथ कोई बात बिवाज़ चल रहा था कोई मनमटाव चल रहा था तो वो आज के दिन आपका समाप्त हो सकता है लेकिन ध्यान रहे ससुराल पच्च के लोगों के बारे में कोई भी टीका टिपनी करने से आज के दिन बचें तभी आपके लिए अच्छा रहेगा तो कुछ इस तरह के प्रणाम मिलेंगे, आपको आज के दिन उपाय की बात कर लेते हैं, उपाय की बात करें तो आज के दिन आप सुर्य भगवान को तामे के लोटे से जल अर्पित करें और श्री आदित ध्रदैस्तोत का पाट करें, आपको काफी लाब देखने को मिलेगा, आप सभी स्वस्त रहें, आईश्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री किश्न भगवान से प्रार्थना है, जै श्री किश्न